हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। और आज हम सिर्फ तीन इंग्रेडिएंट या तीन चीज़ों से घर के ही बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट रेसिपी बनाएँगे। अभी जन्माष्टमी और गणपति का festival आने वाला है या नवरात्र हो, आप किसी में भी ये इजीली बना सकते हैं। आप इसे व्रत में भी बना के खा सकते हैं। तो चलिए फटाफट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए यहाँ मैंने लिया है एक फ्रेश nariyal. फ्रेश nariyal को यहाँ मैंने अच्छे से कट करके इसके ब्लैक वाले या डार्क पार्ट को कट करके छिलका निकाल लिया है। और अब हम इसमें डालेंगे आठ से दस इलायची के दाने। इलायची के दाने से इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। और अगर आपको इलायची का फ्लेवर नहीं पसंद है तो आप इसे स्किप करके गुलाब जल भी डाल सकते हैं। और अब हम जार का ढक्कन लगाएँगे और इसे दो से तीन सेकंड के लिए पल्स मोड पे अच्छे से चलाते हुए ग्राइंड कर लेंगे। और आप देख सकते हैं nariyal को यहाँ मैंने बिल्कुल बढ़िया से ग्राइंड कर लिया है और इसका दरदरा पेस्ट हमने बना के तैयार कर लिया है। और अब हम एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में हम एक कप या एक ग्लास दूध डालेंगे। दूध यहाँ मैंने नॉर्मल रूम टेम्परेचर का यूज़ किया है। आप दूध आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपका कच्चा दूध हो या बॉइल्ड दूध हो, आपके पास जो अवेलेबल हो आप यूज़ कर सकते हैं। और अब हम दूध को गैस पे चढ़ाएँगे और गैस का फ्लेम ऑन करेंगे और हम दूध को हाई फ्लेम पे अच्छे से गर्म होने देंगे। और आप देख सकते हैं दूध में काफ़ी अच्छा सा उबाल आ गया है। और अब हम इसे चम्मच से ही अच्छे से इस तरीके से चलाते हुए इसके मलाई को दूध में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सिर्फ एक कप दूध से ही ये रेसिपी बहुत ही अच्छा बनके तैयार हो जाती है। और अब हम इसमें मीठे के लिए सिर्फ आधा कप या आधा कटोरी, और अगर आप चम्मच से देखा जाए तो यहाँ मैंने दो से तीन चम्मच ही मीठे के लिए चीनी का यूज़ किया है। आप चाहे तो चीनी की जगह गुड़ या जैगरी पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। और अब हम चीनी डालकर इसे फिर से अच्छे से ही मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए मिक्स कर लेंगे, जिससे चीनी दूध में अच्छी तरीके से घुल जाएगी। और हम इसे इस तरीके से चम्मच से कंटिन्यू चलाते रहेंगे। और आप देख सकते हैं चीनी हमारी काफ़ी अच्छे से मेल्ट हो गई है और दूध भी हमारा काफ़ी पतला हो गया है। इस स्टेज पे हम इसे फिर से इस तरीके से कंटिन्यू चलाते रहेंगे, जिससे तले में चीनी या दूध जलेगा नहीं और ये बहुत अच्छे तरीके से दूध में चीनी पक जाएगा। और आप देख सकते हैं दूध में बहुत ही बढ़िया बॉयल आ रहा है। इस रेसिपी को बनाने के लिए आपको सिर्फ एक गिलास दूध लगेगा, आपको मिल्क पाउडर की भी ज़रूरत नहीं है। और अगर आप दूध से नहीं बनाना चाहते हैं तो उसकी जगह आप इस रेसिपी को इंस्टेंट बनाने के लिए मिल्क पाउडर का यूज़ कर सकते हैं।
और आप देख सकते हैं दूध हमारा काफ़ी अच्छे से पक गया है और काफ़ी कम भी हो गया है। हम इस स्टेज पे फिर से इसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे और आप देख सकते हैं दूध हमारा काफ़ी गाढ़ा हो गया है। और अब हम इसमें ग्राइंड किया हुआ फ्रेश नारियल डालेंगे। यहाँ मैंने फ्रेश नारियल का यूज़ किया है, आप चाहे तो इसकी जगह डेसिकेटेड coconut का भी यूज़ कर सकते हैं। और इस रेसिपी को बनाने के लिए ना तो आपको घी चाहिए, ना ही क्रीम, ना ही बटर। और ये देखिए यहाँ मैंने फ्रेश coconut को डाल करके इसे अच्छे से ही चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे ही मिला लेंगे और इसे पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे ही पकाएंगे, जिससे नारियल का मॉइस्चर भी अच्छी तरीके से सूख जाएगा और नारियल भी काफ़ी अच्छी तरीके से अपने ऑयल भी रिलीज़ करेगा। और हमें इसमें घी या बटर कुछ भी नहीं डालने की ज़रूरत पड़ेगी। और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने इसे स्लो फ्लेम पे अच्छे से चलाते हुए तीन से चार मिनट के लिए पका लिया है। और अब हम इसे कंटिन्यू इस तरीके से चलाते रहेंगे जिससे ये तले में लगेगा नहीं। जब भी आपका कुछ मीठा खाने का मन हो तो आप इस तरीके की इस रेसिपी को घर पे झटपट से बना के तैयार कर सकते हैं, या फिर अगर आपके मेहमान आने वाले हैं तो भी आप इस रेसिपी को बनाएं। आपके मेहमान भी बहुत ही खुश हो जाएंगे इस तरीके से अगर आप अपने घर पे ही इंस्टेंट sweet बनाएंगे। और ये देखिए यहाँ मैंने इसे पाँच मिनट के लिए अच्छे से मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए पका लिया है। इसका मॉइस्चर सूख गया है और अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। और आप देख सकते हैं नारियल हमारा काफ़ी थिक और गाढ़ा हो गया है। और अब हम एक इस तरीके का प्लेट लेंगे और अब हम इसके ऊपर सिल्वर पेपर डालेंगे। और यहाँ मैंने इसके ऊपर घी बटर कुछ भी नहीं लगाया है। और अब हम इसके ऊपर डायरेक्ट नारियल वाला बैटर डालेंगे। नारियल का बैटर डाल करके नारियल का बैटर को हम अच्छे से फैलाते हुए ठंडा और हम इसे सेट होने के लिए रखेंगे। और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने चम्मच से अच्छे से सारे बैटर को डाल दिया है। और नारियल के बैटर को सेट करने के लिए यहाँ मैंने इसे कटोरी में शिफ्ट कर लिया है। और अब हम इसे चम्मच से दबाते हुए अच्छे से प्रेस कर लेंगे, जिससे इसमें एक्स्ट्रा एयर नहीं रहेगा और हमारा रेसिपी बहुत ही अलग और यूनिक बन के तैयार होगा। और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने इसे अच्छे से सेट कर लिया है। और अब हम इसे आधा घंटे के लिए फ्रिज में ठंडा होने के लिए रखेंगे, जिससे ये अच्छी तरीके से जम जाएगा या सेट हो जाएगा। और आप देख सकते हैं रेसिपी हमारा बहुत ही अच्छे से ठंडा हो गया है। और अब हम इसे कटोरे में से प्लेट में अनमोल्ड कर लेंगे। और ये देखिए यहाँ मैंने इसे पलट करके प्लेट में निकाल लिया है। और अब हम इसके सिल्वर पेपर को दबाते हुए अच्छे से प्रेस कर लेंगे। और अब हम इसके सिल्वर पेपर को अच्छे से रिमूव कर लेंगे या निकाल लेंगे। और ये देखिए ये इजीली रिमूव हो रहा है। आपने taaje nariyal ki barfi, taaje nariyal की कतली और काफ़ी सारी taaje nariyal की मिठाई ज़रूर खाई होगी, लेकिन इस तरीके से आपने कभी भी taaje nariyal के केक को नहीं बनाया होगा और नहीं खाया होगा। एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर बना के देखें। आपके घर में बच्चे हो, बड़े हो, फ्रेंड हो, रिलेटिव हो, सभी को ये रेसिपी बहुत पसंद आएगा। और अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो आप सप्ताह में दो से तीन बार तो इसे ज़रूर बनाएंगे। और ये खाने में जितने ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं, बनाना उतना ही ज़्यादा आसान है। और आप देख सकते हैं nariyal के केक को यहाँ मैंने इक्वल भाग में कट कर लिया है और ये देखिए इसके पीसेस भी बहुत ही इजीली उठ के आते हैं। और आप देख सकते हैं nariyal का केक हमारा बिल्कुल परफेक्ट बनके तैयार हुआ है। तो इस तरीके से आप गणपति, जन्माष्टमी व्रत हो या कोई भी फेस्टिवल हो, आप एक बार इस रेसिपी को इस तरीके से ज़रूर बना के देखिए। किसी को यकीन ही नहीं होगा कि आपने सिर्फ तीन इंग्रेडिएंट से इतनी टेस्टी और स्वादिष्ट मिठाई या केक घर पे बनाई है। और अगर आपको मेरी वीडियो और रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक शेयर करें। और इस मिठाई को अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो आपको इसमें मिठाई, केक और बर्फ़ी तीनों का फ्लेवर आएगा। और, और ये जब आप इसे खाएंगे तो ये मुंह में रखते ही घुल जाएगा और ये अंदर से भी बहुत ही सॉफ्ट।